Hi friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, adenium को कुछ दिन पहले seeds आए थे, सीड pods अभी तैयार हो गए हैं। collect करना है, harvesting करनी है। तो कैसे harvesting करें, जब सीड pods लगे तो जब तक तैयार नहीं होते तब तक क्या केयर करें उनकी। seeds निकालने के बाद कहाँ रखें, कैसे रखें, कैसे निकालें, ये सभी बातें शेयर करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे ये प्लांट को एक ही सीड पॉट आया था, तो बहुत हेल्दी है ये भी, और फ्लावरिंग भी अभी देखिए दिसंबर मंथ में भी अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। पत्तियां पूरी निकल गई है हमारे ये प्लांट की, देखिए, लेकिन बहुत ही सुंदर लग रहा है प्लांट, फ्लावर से भरा हुआ। इसके फ्लावर बहुत बार दिखाते हैं, इसके फ्लावर्स ख़त्म होती नहीं है। विंटर में भी अच्छे से फ्लावर की साइज़ भी अच्छी है, कलर भी अच्छा है। तो देखिए ऐसा ये सीड पॉट बनता है। तो ये दो ढाई महीने लगता है पूरा तैयार होने के लिए। तो इस तरह से जब भी सीड पॉट आए तो आप ऐसे बांध के रखिए, नहीं तो तैयार होने के बाद ये सब हवा में उड़ जाते हैं, बहुत ही हल्के रहते हैं। तो इस तरह से हमने देखिए बांधे थे, तो बहुत ही अच्छे seeds है इसके। देखिए इस तरह से गैप जो दिख रही है ना, ये वाली, ऐसे होते हैं तो ये उड़ जाते हैं। तो उस इसके लिए ये धागा पहले से ही बांधना पड़ता है। तो एक डेढ़ महीना हो गया, उसके बाद धागा अच्छे से बांध दीजिए। देखिए हमने बहुत टाइट धागा बांधा था, लेकिन ये ढीला हो गया है, तो प्रेशर से ये निकल ही जाता है। देखिए इस तरह से हमारा ध्यान नहीं एक दो दिन जाता तो ये सब आजू बाजू से भी उड़ जाते थे। तो अच्छे से इसे धागे से बांधना बहुत ज़रूरी होता है। तो इस तरह से हो जाए तो समझ लीजिए कि seeds सब तैयार हो गए हैं, तो harvesting के लिए तैयार है, तब harvesting करिए। आपको adenium के seeds चाहिए तो ये रखिए, नहीं तो इससे जैसे भी आते हैं तो निकाल दीजिए। तो ऐसा कुछ नहीं है, निकाल भी सकते हैं। तो डिपेंड करता है आपको seeds चाहिए नहीं चाहिए। वैसे seeds सबको चाहिए होते हैं। तो देखिए इस तरह से कितने अच्छे से ये कोडेक्स भी दिख रहा है। अभी पत्तियां निकल गई है तो ये प्लांट की ब्यूटी और भी सुंदर लग रही है, पूरा अच्छे से देख पाते हैं। देखिए इस तरह से हल्के से ही ये निकल जाता है, कैंची वगैरह की ज़रूरत नहीं रहती है। तो हमने तो हाथ से ही काटा है। देखिए बहुत ही इजी तरीके से ये निकल जाते हैं। निकाल के ऐसे ही एक दो दिन रखिए, तुरंत नहीं निकाले, एक दो दिन ऐसे ही रहने दीजिए। इसका जो मॉइस्चर रहता है, गीलापन रहता है, वो निकल जाता है और उसके बाद seeds निकाले। तो कुछ seeds हमने एक दो दिन पहले भी collect किए हैं, तो अभी डेली ही एक दो एक दो सीड pods की harvesting हो रही है। और ये आप अंदर रखिए, पॉलीथीन में रखिए या टोकरी में रखिए, ऐसे ही मत रखिए, नहीं तो एक एक हवा से ये अंदर भी उड़ जाएगा। बाहर मत रखिए इसे, जहाँ ब्राइट लाइट आती हो ऐसे जगह रखिए। तो देखिए ये दूसरा प्लांट है, इसकी कुछ harvesting की है और ये अभी लगे हैं, ये तैयार होने के हैं। तो इस पे भी बहुत सारे सीड pods आए हैं, तो इसे सबसे ज़्यादा आए हैं। ये दोनों मदर प्लांट है तो इससे ही आते हैं। देखिए तो इसे अभी हार्वेस्ट नहीं करेंगे, इसके कुछ निकाले हैं सीड pods तो वो दिखाते हैं आपको। देखिए इस तरह से हो जाए तो आप बांध लीजिए धागा, कुछ इसमें हमने धागा नहीं बांधा। और ये देखिए पता ही चल जाता है, थोड़ा सा मोटा मोटा हो जाता है, तब ये धागा बांधना बहुत ज़रूरी रहता है। कुछ इसको हमने धागा बांधा है जो अभी तैयार हो रहे हैं। तो चलिए इसकी पहले हमने जो harvesting की थी उसका वीडियो शूट नहीं किया था, यहाँ से हमने निकाले हैं दो, तो भी दिखाते हैं आपको। और एक यहाँ से निकाला है, इससे फ्लावर अभी कम हो गए हैं इसकी फ्लावरिंग, तो कुछ है फ्लावर ज़्यादा नहीं है। देखिए आपको दिखाते हैं कुछ इस तरह से हो जाता है जब ये तैयार होने के लिए कुछ समय रहता है। ऐसे समय में आप इसे धागा अच्छे से बांध दीजिए, नहीं तो ये पूरे उड़ जाएंगे। ये देखिए दो तीन दिन पहले हमने कुछ और सीड pods हट निकाले थे, harvesting की थी, तो ऐसे फिर डब्बे में भर के रखे, इसको वैसे ही बांधे हैं, अभी इसके निकाले नहीं हैं। देखिए इस तरह से जो ब्राउन ब्लैकिश में दिख रहा है वो seeds है, आजू बाजू के इसमें बाल है उसके seeds के फाइबर है, तो इसे हटाना पड़ता है, अंदर का सीड collect करना पड़ता है। तो देखिए हमने इसके पूरे seeds निकाले हैं, तो इसे हल्दी में रखे हैं seeds निकालने के बाद। तो चाहे तो आप अभी भी इसकी सीडलिंग कर सकते हो, हम अभी करने वाले हैं सीडलिंग, क्योंकि विंटर में भी हमारी अच्छी सीडलिंग होती है। हमारा अच्छा अनुभव है कि विंटर में अच्छे से सीडलिंग होती है, क्योंकि harvesting के बाद ज़्यादा दिन हम रखते नहीं हैं, तो पाँच छः दिन या आठ दिन के बाद हम इसकी सीडलिंग ग्रो करते हैं। अच्छा सक्सेस रेट रहता है जर्मिनेशन का, तो अच्छे से उगाते हैं। हाँ, कुछ seeds अनहेल्दी होते हैं तो वो नहीं उगते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि विंटर में अच्छे से सीडलिंग हमारी हुई नहीं या प्लांट्स अच्छे से ग्रो नहीं हुए, तो जर्मिनेशन नहीं हुआ, ऐसा नहीं होता है। वैसे इसकी सीडलिंग आप कभी भी कर सकते हो। हम अभी इसकी सीडलिंग करेंगे, उसका वीडियो भी शेयर करेंगे और आपको अच्छे से seeds ग्रो हुए भी दिखाएंगे। तो ये देखिए इतना अच्छा ये फाइबर निकलता है इसका, बहुत सॉफ्ट रहता है ये, तो ये भी वेस्ट नहीं जाएगा। हैंगिंग बास्केट्स आप बना रहे हो तो उसको हैंगिंग बास्केट में डाल दीजिए, इसके ऊपर से मिट्टी डाल दीजिए तो इसका कंपोस्ट हो जाएगा और आपकी हैंगिंग बास्केट लाइट वेट हो जाएंगी। तो एक एक मुट्ठी हैंगिंग बास्केट बना रहे हो तो उसके नीचे दबा दीजिए, ऊपर से अच्छे से मिट्टी डालिए तो इसका भी यूज़ अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स आप इसे हल्दी लगा सकते हो, ट्राइकोडर्मा फंगिसाइड पाउडर या दालचीनी का पाउडर ऐसा लगा के आप अभी सीडलिंग नहीं करना चाहते हो तो इसे अच्छे से एयर टाइट डब्बे में पैक करके रखिए। जब आपको सीडलिंग करना है तो तब निकालिए, तो अच्छे से ये सीडलिंग हो जाएंगी और सेफ भी रहेंगी, आपकी सीडलिंग अच्छी रहेंगी। तो ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह से हमने ये harvesting की है। तो ओके, बाय फ्रेंड्स।